हेलो स्टूडेंट्स, तो पिछले वीडियो में हम पहली साखी पढ़ चुके थे और इससे संबंधित मैंने कुछ प्रश्न किए थे जो कुछ इस प्रकार से हैं कि हमने प्रश्न किए थे, जिसमें पहला प्रश्न था, काव्यांश में मानसरोवर से क्या आशय है, जिसका उत्तर है काव्यांश में मानसरोवर का अभिप्राय मनुष्य के मन रूपी सरोवर से है। दूसरा प्रश्न था, मुक्ता फल का क्या अर्थ है, तो मुक्ता फल का शाब्दिक अर्थ होता है मोती। और मानसरोवर में कितना जल भरा हुआ है, तो मानसरोवर अच्छी तरह भरा हुआ है, यानी लबालब भरा हुआ है या पूरा भरा हुआ है। काव्यांश में हंस किसका प्रतीक है, तो काव्यांश में हंस जो है प्राणी का प्रतीक है, जीव, प्राणी, है ना, इसका प्रतीक है या भक्त का प्रतीक है, ये भी हम कह सकते हैं। चलिए अब अगली साखी की ओर बढ़ते हैं, जो कि दूसरी है, प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होई। तो पहले इन जो रेखांकित शब्द हैं उसके हम अर्थ को जान लें, कोई मुश्किल वैसे नहीं है इसके शब्द अर्थ। तो ये है प्रेमी, यहाँ पर प्रेम करने वाला, या हम कह सकते हैं भक्त, और यहाँ परमात्मा भी, क्योंकि प्रेमी यहाँ पर बार बार हुआ है, कहीं पर यह भक्त के रूप में प्रयुक्त हुआ है, कहीं परमात्मा को लेकर हम बात कर रहे हैं। फिरो मतलब होता है घूमना, और विष मतलब वासना है, बुराइयां हैं, दुर्भावनाएं हैं। तो चलिए अब हम इसके भाव को समझ लेते हैं। प्रेमी ढूंढत मैं फिरों, प्रेमी मिले न कोई। तो प्रेमी कौन है? एक भक्त, हमने कहा था एक भक्त जो है वो प्रभु भक्त को ढूंढ रहा है, तो उससे कोई सच्चा प्रभु भक्त नहीं मिल रहा है। प्रेमी मिले न कोई, सच्चा प्रभु भक्त नहीं मिला है। प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होए। और जब वो भक्त जो है ईश्वर को खोज लेता है, है ना, मैंने कहा था एक भक्त भी है और परमात्मा भी हम कह रहे हैं। प्रेमी को प्रेमी मिले, जब भक्त को ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है तो सब विष, सब जो दुर्भावनाएं हैं, वासनाएं हैं, वो अमृत हो जाती हैं। तो यहाँ पर विष जो है किसका प्रतीक है? यहाँ पर विष जो है इसका प्रतीक है मनुष्य की बुराइयां, दुर्भावनाओं और पापों का प्रतीक है। और जो यहाँ अमृत है ये किसका प्रतीक है? अमृत है मुक्ति, आनंद, पुण्य और सद्भावना का प्रतीक है। पहले इन बातों को समझेंगे, अब हम इसके पूर्ण रूप से भाव को समझेंगे।
तो प्रेमी ढूंढत मैं फिरूं, प्रेमी मिले न कोई, यानी कवि अपने मन के अंधकार को मिटाने के लिए प्रेमी यानी ईश्वर की खोज में इधर उधर भटक रहे हैं। क्योंकि जीवन में सच्चा प्रेमी अर्थात ईश्वर मिल जाने पर जीवन सफल हो जाता है। ईश्वर के मिलने से सभी समस्याएँ, जब प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होए, तो इसका भाव क्या बनता है? ईश्वर के मिलने से सभी समस्याएँ दूर हो जाती हैं, विपरीत परिस्थितियाँ अनुकूल हो जाती हैं, मन का मैल धुल जाता है, मन पवित्र और निर्मल हो जाता है। ज्ञान प्राप्त करने पर सभी मनोविकार यानी मन के विकार यानी मन की बुराइयाँ दूर हो जाते हैं, मनोविकार दूर हो जाते हैं। और जो भक्त है ईश्वर की भक्ति में लीन हो उसके साथ एकाकार हो जाता है, यानी कि भक्त ईश्वर की भक्ति में लीन होकर उसके साथ एकाकार एक ही हो जाता है, उसमें ही मिल जाता है। तो इससे संबंधित प्रश्न जो है वो जानेंगे। पहला प्रश्न इसमें बनता है, काव्यांश में मैं का प्रयोग किसके लिए हुआ है? और दूसरा इसमें प्रश्न बनता है, उपर्युक्त पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में बताएँ, है ना, कम शब्दों में भावार्थ आप बताएँ कि क्या भाव बनता है इन पंक्तियों का। और तीसरा प्रश्न बनता है, सच्चा प्रेमी मिलने पर क्या होता है, है ना, सच्चा प्रेमी मिलने पर क्या होता है। तो भाषा तो यहाँ पर इसकी भी सदुकड़ी भाषा है, वो ध्यान देंगे, है ना, वो भाषा तो सारी सदुकड़ी है। अब तीसरा जो है यहाँ पर जो साखी है वो है, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारी, स्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारी। तो इसके शब्दार्थ को भी जान ले, है ना। तो हस्ती तो आसान है, कहने का मतलब हाथी है यहाँ पर, है ना, तत्सम तद्भव शब्द आप कह सकते हैं। सहज यहाँ पर स्वाभाविक है, दुलीचा यानी कालीन को कहते हैं, कारपेट, है ना, स्वान यानी कुत्ता, झक मारना यानी वक्त बर्बाद करना। तो ये इसके कठिन शब्दों के अर्थ हैं। और अब यहाँ पर जो है यानी कबीर क्या कहना चाहते हैं इस साखी के माध्यम से, तो इस प्रस्तुत साखी में ज्ञान के महत्व को दर्शाते हुए, ये जो तीसरे नंबर वाली साखी में पढ़ रहे हैं हस्ती चढ़िए ज्ञान को, इस प्रस्तुत साखी में ज्ञान के महत्व को दर्शाते हुए कबीर दास जी ने ईश्वर प्राप्ति में ज्ञान को प्रमुख आधार माना है। ईश्वर प्राप्ति में ज्ञान को प्रमुख आधार माना है। तो अब यहाँ पर प्रस्तुत साखी में क्या कहते हैं, देखिए, हस्ती चढ़िए, हस, हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारे। हस्ती हमने पढ़ा था हाथी, तो कौन है? सभी को ज्ञान रूपी हाथी पर सवारी करनी चाहिए। पहली पंक्ति का भाव समझिए, सभी को ज्ञान रूपी हाथी पर सवारी करनी चाहिए और इस ज्ञान रूपी हाथी पर सहज साधना रूपी गलीचा यानी दुलीचा हम जिसको कह रहे हैं कालीन, है ना, बिछाना चाहिए। क्या कहा मैंने पहली पंक्ति में? हस्ती चढ़िए ज्ञान को, यानी सभी को ज्ञान रूपी हाथी पर सवारी करनी चाहिए, ठीक है। सहज दुलीचा डारी, और इस ज्ञान रूपी हाथी पर क्या करना है? सहज स्वाभाविक रूप का दलीचा यानी कालीन बिछाना चाहिए। स्वान रूप संसार है भूंकन दे झकमारी, यानी ज्ञान प्राप्ति करनी है। ज्ञान प्राप्ति हो जाने पर जीवन क्या होता है? धन्य हो जाता है। ज्ञान मिलने पर जीवन धन्य हो जाता है और जीवन जो है वैभवपूर्ण हो जाता है। फिर जीवन में किसी प्रकार के अभाव का अनुभव नहीं होता है और मनुष्य का इस जीवन में इधर उधर भटकना भी रुक जाता है। तो कवि ने इस अज्ञानी संसार की तुलना किससे कर दी? स्वान रूप संसार है, यानी कुत्ते से की है। दूसरी पंक्ति का भाव समझिए, कवि ने इस अज्ञान अज्ञानी संसार की तुलना कुत्ते से की है। भूंकन दे झकमारी लिखा गया, जिस प्रकार हाथी को देखकर कुत्ता भौंकता है, लेकिन हाथी क्या करता है? अपनी चाल में मस्त होकर चलता रहता है। तो ठीक इसी प्रकार इस संसार में ज्ञानी को देखकर अज्ञानी क्या करते हैं? चिढ़ते हैं, ईर्ष्या करते हैं। वे बेकार में अपना समय नष्ट कर देते हैं और जो कुत्ते की तरह निरर्थक जीवन व्यतीत करते हैं। तो मुख्य भाव अगर हम देखें तो वो ये है कि अज्ञानी व्यक्ति व्यर्थ में अपना समय बर्बाद करता है। ज्ञान के बिना जीवन निरर्थक और सारहीन माना गया है, इसलिए ज्ञान जो है ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख आधार है। तो कवि ने ज्ञान की सहज साधना का वर्णन किया है और इसमें कोई आडंबर या दिखावा नहीं होना चाहिए ईश्वर प्राप्ति में। इसमें रूपक अलंकार का प्रयोग भी हुआ है तथा ढोंग एवं आडंबरों का विरोध किया गया है। चलिए अब हम इस इससे संबंधित प्रश्न उत्तर जान लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, कवि भक्तों को किस पर सवार होने को कह रहा है? दूसरा प्रश्न है, कवि ने किसे स्वान अर्थात कुत्ते के समान बताया है? भूंकन दे झक मारी का क्या आशय है?
चौथा प्रश्न है, काव्यांश में कौन सी भाषा प्रयुक्त है? और पांचवा है, स्वान का क्या अर्थ है? तो ये पांच प्रश्न इसमें से बनते हैं। तो तब तक आप इन दोनों जो मैंने सेकंड और थर्ड है ना, ये दोनों जो पढ़ाई है, इन दोनों के प्रश्न जो है उनको देखेंगे और चिंतन मनन करेंगे। फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो के साथ। Till then bye.